जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हों विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। राजयोग के राज को जान, Zindgi Bane Aasaan, Zindgi Bane Aasaan, Zindgi Bane Aasaan.
omshanti दोस्तों, नमस्ते। स्वागत है आपका हमारे प्रोग्राम Zindgi Bane Aasaan में। दोस्तों, हम ज़िंदगी में कई सारी बातों से जूझ रहे होते हैं, पर कहीं ना कहीं हमने ये रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि बातें तो बहुत सारी आएंगी, पर हमारा जो इनर स्टेट है वही हमारी बातों को आगे बढ़ाने में या उसे रोक देने में वहीं के वहीं हमारा साथ देता है। हमारी इच्छाएं जो हैं कहीं ना कहीं वो इतनी ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं कि वो हमें अच्छा बनने नहीं दे रही। और हमें ये रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि अगर हमें अच्छा बनना है तो कहीं ना कहीं अपने आप के साथ में टाइम स्पेंड करने की ज़रूरत है, अपने आप के साथ बात करने की ज़रूरत है। इसी बात के साथ आज हम शुरुआत करते हैं हमारे प्रोग्राम की। हमारे साथ हैं Dr.Prem Masand जी। omshanti.
omshanti, good morning.
Welcome भाई जी। आ, बहुत सारी कड़ियों में हमने ज़िंदगी के बारे में बातें की हैं, लेकिन आज का हमारा स्पेशल एपिसोड हमारी लाइफस्टाइल पर रिलेटेड है। कहीं ना कहीं हम कहते, हर डॉक्टर आज एक पेशेंट को कहता है आपको अपनी लाइफस्टाइल को बदलने की ज़रूरत है, आपको अपने आप के साथ में बैठ करके एनालाइज करने की ज़रूरत है अपनी लाइफस्टाइल को। तो आपके हिसाब से लाइफस्टाइल एग्जैक्टली है क्या?
काफ़ी डीप क्वेश्चन है और ब्रॉड है। अब लाइफ के अलग-अलग मीनिंग भी ले सकते हैं।
हम्म,
लाइफ एक गेम है, उसको प्ले करना है। लाइफ एक सेलिब्रेशन है, उसको सेलिब्रेट करना है। हर एक के अपने अपने मीनिंग है और हर एक का अपना पर्पस है जीने का।
हम्म, जी।
अब अगर हम पर्पस को कनेक्ट करते हैं लाइफ से तो हमें एक बैलेंस मिलता है, हेल्थ ठीक रहती है, क्योंकि हेल्थ हमारा एक इम्पोर्टेंट पैरामीटर है। अगर हेल्थ अच्छी है तो सेलिब्रेट अच्छी तरह कर सकते हैं, इवेंट को आगे बढ़ा सकते हैं।
हम्म,
तो ये हेल्थ हमारा फर्स्ट पैरामीटर है। फिर हमारा कॉन्शियस है, हमारी वैल्यूज़ हैं, फिर हमारे रिलेशनशिप हैं, वो भी इम्पोर्टेंट हैं।
जी।
मेरा रोल क्या है और मेरे अंदर क्या शक्तियां हैं, रिसोर्सेस हैं।
हम्म। जी।
इसीलिए किसी ने कहा आप लाइफ को अपनी तरह जियो और खुलकर जियो, बंद होकर जियो नहीं। यानी मैं इसको कहूँ टर्मिनोलॉजी, अलाइव होकर जियो, मुर्दे की तरह नहीं जियो।
जी।
जब आप हंसोगे, जहाँ हंसना है, जहाँ कुछ करना है आपको ज़रूर करो। जब फ़ोटो खिंचवा रहे हो तो कुछ अगर मुंह बनाकर खिंचवा रहे हो बहुत अच्छा है। कुछ चीज़ें ऐसी करो जो आपको अच्छी लगती हैं, वो ज़रूर करो।
हम्म।
तो ये देखा गया है कि जो वर्क प्रेशर है, फैमिली प्रेशर है, वो हमारे कम होते हैं। और जो व्यक्ति खुलकर जीता है, हंड्रेड परसेंट जीता है, उसका बॉडी का रेजिस्टेंस पावर अच्छा रहता है, इम्यून सिस्टम अच्छा रहता है। इसीलिए आजकल कहा जा रहा है खुलकर जियो, ओपन अप, ओपन अप,
हम्म।
दबाओ मत। प्रेशराइज अंदर प्रेशर करेंगे तो वो अंदर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम देगा, किसी ना किसी फॉर्म में, चाहे बीमारी हो, चाहे निराशा हो, कहीं ना कहीं वो बाहर आएगा।
अच्छा। जी।
गुस्सा है, उसको दबा दिया तो बाहर आएगा।
भाई जी, पर कहीं ना कहीं ये बिल्डअप जो हो रहा होता है, ये हम कई बार रियलाइज़ भी नहीं कर पा रहे होते हैं। हम अपनी ज़िंदगी को इतनी मोनोटोनस तरीके से जी रहे होते हैं कि हम, और फिर वो एक पॉइंट ऐसा आता है जब वो पूरी तरह से आउटबर्स्ट हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में अपने आप को कैसे एनालाइज करें कि हम उस बिल्डअप के शिकार होते जा रहे हैं?
वो हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सडन चेंजेस आते जाएंगे मेरे ज़िंदगी में, मैं बहुत रिएक्ट करने लगा हूँ, इरिटेट हो रहा हूँ और अपसेट जल्दी हो रहा हूँ, ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है।
हम्म। हम्म। अच्छा, मूड स्विंग्स।
मूड स्विंग के साथ बॉडी के ऊपर भी इफेक्ट आएगा, बीपी स्विंग करेगा, कहीं ना कहीं पेन आना शुरू होगा।
हम्म।
तो उसको हम बैठकर एनालाइज करें कि कहाँ ये हो रहा है और क्यों हो रहा है।
हम्म।
इसीलिए मैंने आपने जैसे कहा शुरू में कि खुद को टाइम देना इम्पोर्टेंट है।
करेक्ट।
अगर हम वॉक करके, एक्सरसाइज करके 10 मिनट भी देते हैं या 15 मिनट भी देते हैं तो उसमें पूरा स्कैनिंग हो जाएगा। जैसे हम एमआरआई कराते हैं, सीटी स्कैन कराते हैं, वैसा ही खुद का एमआरआई करें, सीटी स्कैन करें और उसमें हमें क्लियर होगा कि कहाँ प्रॉब्लम है और उसको कैसे रेक्टिफाई करना है, ठीक करना।
हम्म।
प्रॉब्लम तो आएंगे, उससे हम भाग नहीं सकते, पर उसको करेक्ट करना मेरे हाथ में है।
बिल्कुल।
लाइफ स्टाइल भी कुछ मेरे हाथ में कुछ नहीं है, पर जो मेरे हाथ में है उसको मेरे को ठीक करना है।
भाई जी, लाइफस्टाइल अपने आप में एक बहुत ब्रॉड पर्सपेक्टिव है, लेकिन अगर हम बात करें अ, अपने आप के साथ में टाइम स्पेंड करने की, तो हम एक तो होता है इनर वर्ल्ड, एक होता है आउटर वर्ल्ड।
हम्म, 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 आउटर।
लेकिन ये आउटर वर्ल्ड और इनर वर्ल्ड के बीच का जो ये बैलेंस है, यही शायद लाइफस्टाइल कहा जाएगा। आप उसको बेहतर बनाने के लिए आपको अपने आप को थोड़ी सी ट्यून करने की ज़रूरत है, तो वो ट्यूनिंग कैसे हो?
हम्म। जैसे मैंने कहा, आपने भी बताया, इनर और आउटर, जो अंदर हो रहा है वो ही बाहर रिफ्लेक्ट हो रहा है, इसको ही कहते हैं प्रोजेक्शन रिफ्लेक्शन।
हम्म। हम्म।
अंदर जो मेरे अंदर जो भी पैटर्न है मेरा खुद का, वो बाहर आकर प्रोडक्ट बन रहा है।
जी। जी। ओके।
वो outer is product, inner is a construction, planning, और बाहर आकर मैं उसको एक्ट कर रहा हूँ।
hmm.
तो इनर को और आउटर को, जो मेरा इनर कंस्ट्रक्ट हुआ है उसको आउटर में आकर मुझे अप्लाई करना है, तो तब दोनों का बैलेंस होगा, नहीं तो फिर कंफ्लिक्ट चालू होगा।
ओके।
मैंने जो सोचा हुआ नहीं, फिर जो हमारी अपेक्षाएं हैं खुद से, वो प्रॉब्लम देना शुरू करती है।
हम्म।
इसीलिए कहा गया जो सोच रहे हो थोड़ा बहुत सोचो और उसको अप्लाई कर दो, कर दो। जब उसका रिजल्ट आएगा, उसकी खुशी आएगी, वो हमें आगे फिर मूव कराती है। तो दोनों का बैलेंस अपने आप ऑटोमेटिक रहेगा।
भाई जी, लाइफस्टाइल और स्टेटस, क्या ये एक दूसरे से रिलेटेड है?
हम्म।
जैसे आज अगर लोअर स्टेटस के जो लोग हैं कंपैरेटिवली, क्या उनकी लाइफस्टाइल और क्या ऐसे कहा जाए कि जो अच्छे लाइफस्टाइल वाले लोग हैं उनकी हेल्थ बहुत बेटर रहती है?
हम्म, हम्म, हम्म,
जबकि उल्टा आजकल उल्टा देखा जा रहा है, कहीं ना कहीं जो अच्छे लाइफस्टाइल जी रहे होते हैं, जिनके पास सब कुछ दिया है भगवान ने, उनकी हेल्थ सबसे ज़्यादा डिटोरिएटेड है।
हम्म, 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 हम्म।
तो ऐसा क्यों होता है?
इसमें स्टेटस का कोई वो नहीं है कनेक्शन। स्टेटस मेरा बाहरी रिफ्लेक्शन है, और स्टेटस केवल पावर और मनी का नहीं रहता, स्टेटस हमारी अंदर की सोच का रहता है।
हम्म। ओके।
चाहे वो पुअर है, मीडियम क्लास है, हायर क्लास है, हर एक का अपना अपना परसेप्शन है।
हम्म।
पर जो हम यहाँ बात कर रहे हैं लाइफ स्टाइल की, सुबह से उठकर रात तक मेरा जो रोल दिया गया है, उस रोल को अच्छी तरह समझकर मैं कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, वो मेरी लाइफ स्टाइल है।
हम्म। अच्छा।
उसमें सब आ गया, एक्सरसाइज आ गई, डाइट आ गई, जो वर्क कर रहा हूँ उससे खुश हूँ कि नहीं हूँ, परिवार से खुश हूँ कि नहीं हूँ, वो दोनों का है, गरीब का भी है, अमीर का भी है।
अमीर का भी है।
तो वो सब फैक्टर्स मिलकर बीमारी लाते हैं या हेल्थ को बनाते हैं।
ओ।
मल्टीपल फैक्टर्स हैं।
मेरा फ्रेंड्स कैसे हैं, घर में रिलेशनशिप कैसे हैं, वर्क पर कैसे हैं, मेरा बॉस कैसा है, तो ये सब मिलकर ही पूरे लाइफ स्टाइल को क्रिएट करते हैं।
भाई जी, एक शुरुआत जब हम करते हैं, एक छोटा सा बच्चा जब अपने पेरेंट्स के साथ में रहता है और फिर धीरे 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 वो बढ़ता है, तो कहीं ना कहीं उनके जो पेरेंट्स जो लाइफस्टाइल जी रहे होते हैं उसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट उनके बच्चों पर पड़ता है। लेकिन ऐसे में पेरेंट्स का क्या रोल होना चाहिए, उन्हें अपनी लाइफस्टाइल को कैसे बेटर बनाना चाहिए जिससे उनके बच्चे की जो भविष्य है वो बेटर हो जाए?
हम्म, ये भी काफ़ी गहन क्वेश्चन है, डीप क्वेश्चन है, क्योंकि बच्चा पूरा कॉपी कर रहा है।
बिल्कुल।
माँ बाप को फॉलो करता है, 90% तो बिल्कुल ही वो कॉपी करते हैं।
हम्म।
अगर वो जो भी कर रहे हैं, सिगरेट पी रहा है फादर, तो वो भी उसके बच्चे में जाएगा, वो उसमें रिफ्लेक्ट होगा, कहीं ना कहीं वो सोचेगा फादर पी रहे हैं तो मैं भी गलत नहीं है ये, उन- हाँ वो भी आएगा।
बिल्कुल। और इन अ वे पैसिव स्मोकिंग भी कितना ज़्यादा,
तो फादर मदर दोनों उसके रोल मॉडल हैं, पहले फर्स्ट रोल मॉडल बच्चे के।
हम्म।
अगर वो दोनों ठीक रहते हैं तो उसका टोटल साइकोलॉजिकल बैलेंस अच्छा रहता है, इमोशनल बैलेंस अच्छा रहता है, डिसीजन पावर अच्छा होता है।
जी।
और कहीं ना कहीं उन दोनों में कन्फ्लिक्ट है और वो कन्फ्लिक्ट बच्चे के सामने प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो वो भी उसके अंदर जाएगा कि मैरिज का क्या होता है, वो भी उसके ऊपर आएगा।
हम्म।
तो ये सब आते हैं बच्चे के ऊपर। तो रोल मॉडल बनकर पेरेंट्स को जो भी प्रॉब्लम है ध्यान रखें कि बच्चे के सामने उसको अनवांटेड प्रोड्यूस न करें, उसको खुद ही ठीक करके बच्चे को सपोर्ट करते रहें, क्योंकि वो ठीक रहेंगे तो बच्चा भी ठीक रहेगा।
अच्छा।
बच्चे का ब्रेन ग्रो कर रहा है, पूरा शरीर ग्रो कर रहा है, और वो जो देख रहा है वो फिल्म उसके अंदर रिकॉर्ड हो रही है, नोइंगली अननोइंगली अनकॉन्शियसली भी जाती रहती है।
जी।
तो वो रिकॉर्डिंग को अगर वो ठीक रखेंगे तो उसकी भी रिकॉर्डिंग अच्छी होगी।
जी भाई जी। भाई जी, कहीं ना कहीं हेल्थ जो कि एक बहुत बड़ा एक वास्ट सब्जेक्ट बनता जा रहा है, लोग रियलाइज़ नहीं कर पाते कई बार कि वो अपनी हेल्थ के लिए कितनी भी कोशिशें कर रहे हैं पर वो अपने आप से और ज़्यादा ट्रैप्ड होते जा रहे हैं। तो ऐसे में हेल्थ को कैसे बेटर बनाया जाए? क्या हमारी थॉट्स जो है वो हमारे हेल्थ पर रिफ्लेक्ट करती हैं?
मैंने जैसे कहा ये मल्टीपल फैक्टर है, कुछ तो हमारे जेनेटिक रहते हैं, फोर फादर से लेकर आते हैं, कुछ हम लेते हैं, एक्वायर्ड लेते हैं।
हम्म।
हमारी डाइट क्या है, खाने का स्टाइल क्या है, जल्दी खा रहा हूँ, धीरे खा रहा हूँ, एक्सरसाइज कर रहा हूँ, नहीं कर रहा हूँ, मेरा जॉब क्या है।
मेरा बिहेवियर पैटर्न क्या है, पर्सनालिटी क्या है, ये सब मिलकर हमारी हेल्थ को गवर्न करते हैं।
हम्म। ओके।
तो अगर हेल्थ को ठीक करना है, इसीलिए आजकल कहा जा रहा है होलिस्टिक हेल्थ।
हम्म।
होलिस्टिक हेल्थ का अर्थ है फिजिकल, मेंटल, सोशल, spiritual, चारों एरिया ठीक हैं तो मेरी टोटल हेल्थ ठीक रहेगी। और चारों एरियो, चारों एरिया का हमें बैलेंस रखना है।
हम्म।
फिजिकल भी ठीक रखना है, मेंटल भी ठीक रखना है, सोशल भी ठीक रखना है और अपनी खुद की आइडेंटिटी को मेंटेन करना है। spiritual हेल्थ का अर्थ है कि मेरी खुद की आइडेंटिटी, सेल्फ आइडेंटिटी, तो उस चारों ठीक रहेंगे तब टोटल हेल्थ हमारी ठीक रहेगी, क्योंकि हर चीज़ का अफेक्ट दूसरे पर हो रहा है।
जी।
जो फिजिकल हेल्थ है वो तो एक प्रोडक्ट है ना, ब्लड प्रेशर बढ़ा, कोलेस्ट्रॉल बढ़े, ब्लड शुगर बढ़ी, तो वो तो एक पैटर्न मेरा कहाँ से आ रहा है, कहीं ना कहीं मेरी इमोशनल हेल्थ या मेरी सेल्फ आइडेंटिटी क्राइसिस में है, कन्फ्लिक्ट में है, या मेरा मेंटल दबाव बढ़ गया है, जॉब प्रेशर बढ़ गया है।
अच्छा, ये सब एक दूसरे से कनेक्टेड है। हम्म। हम्म। करेक्ट।
तो चारों का असर एक दूसरे पर होता है और प्रोडक्ट हमारी है फिजिकल हेल्थ। तो ठीक करना है तो चारों एंगल को ठीक करना पड़ेगा।
ओके।
फिजिकल भी ठीक रखना है, मेंटल भी ठीक रखना है, इमोशनल भी ठीक रखना है, साइकोलॉजिकल ठीक रखना है और सेल्फ आइडेंटिटी को, रोल को ठीक रखना है।
ठीक है भाई जी, इस बात हाँ जी।
आजकल इसीलिए कहा जाता है I Q, E Q, S Q, तीनों ठीक होना चाहिए।
जी। <laughs> बिल्कुल। भाई जी, जैसे आपने कहा इतने सारे अ, लेवल्स पे हमें काम करने की ज़रूरत है, तो हम एक लेवल को एक टाइम पे लेते हैं।
ठीक।
जैसे बात कर रहे थे हम लोग इमोशनल लेवल की, तो इमोशनल लेवल पे कैसे अपने आप को स्थिर रखा जाए। एक शुरुआत करते हैं दिन की तो शायद हम लोग फिर भी स्ट्रांग रहते हैं इमोशनली, लेकिन एंड ऑफ द डे पूरे ड्रेन्ड हो जाते हैं। तो इसको एक स्थिर तरीके से कैसे ऊपर लेके जाया जाए?
मेरे ख्याल से अब समय आ गया है जब हम डे की शुरुआत करें, बिगिनिंग करें, उस समय अपने को वॉक, जैसे मैंने बताया कि मस्ट है, क्योंकि वो हमारी ऑक्सीजन लेवल को इम्प्रूव करता है और ऑक्सीजन जब हमारे अंदर आता है तो इमोशनल लेवल भी ठीक होती है।
हम्म। अच्छा, मतलब एक्सटर्नल सर्कमस्टांसेस भी हमारे इमोशनल सर्कमस्टांसेस को बेटर करते हैं।
ब्रीदिंग का, हम्म, हम्म, मैंने कहा ना चारों रिलेटेड हैं।
ओह वाह!
ब्रीदिंग अगर ठीक है, खाना ठीक है, तो वो भी मेरे माइंड को ठीक कर रहा है। खाने का असर भी आता है, ब्रीदिंग का भी आता है। तो शुरू में हम सुबह उठकर वॉक करके बैठें, मैं सोचता हूँ कम से कम पंद्रह मिनट खुद को दें। अपॉइंटमेंट, पहला अपॉइंटमेंट खुद का है, और उन पंद्रह मिनट में मैं अपने को देखूं कहाँ से आवाज़ आ रही है, कहाँ ज़्यादा शोर हो रहा है, कहाँ से दंगा हो रहा है, उस क्राइसिस को पहले ठीक करूं अंदर ही।
अपने अंदर।
हाँ, खुद को खुद से ही देखना है। इसीलिए सुबह का समय बहुत इम्पोर्टेंट रहता है। अगर सुबह का चार्जिंग ठीक है तो दिन का प्रोडक्ट ठीक रहेगा, फिर मेरा ड्रेन आउट कम होगा। नहीं तो अगर मॉर्निंग में निकला, गाड़ी ठीक नहीं है, बहुत उसको कर रहा हूँ, तो वो एनर्जी ड्रेन होना शुरू होगी। कुछ फ़ोन आ गए और फ़ोन पर मैं रिएक्ट कर गया तो मेरा पूरा सिनेरियो नेगेटिव चलेगा। तो सुबह अपने सिनेरियो को ठीक रखें और फिर आप काम पर चलिए। तो जो हमारा इमोशनल लेवल है और थिंकिंग ब्रेन है वो बैलेंस में आएगा, क्योंकि हमारे अंदर एक थिंकिंग हायर ब्रेन है और एक हमारा लिम्बिक सिस्टम है, इमोशनल साइड।
हम्म।
वो दोनों अपना काम करते रहते हैं एट ए टाइम और दोनों की दोस्ती रहती है।
हम्म।
पर कभी-कभी आज देखा गया है कि हमारा इमोशनल लेवल फास्ट हावी हो जाता है, प्रेशर देने लगता है थिंकिंग ब्रेन को, और कभी-कभी थिंकिंग ब्रेन को ब्लॉक कर देता है।
ओ।
इसलिए व्यक्ति इमोशनल जल्दी हो जाता है, क्योंकि हमारा नेचर अब इम्पल्सिव होता जा रहा है, रिएक्टिव होता जा रहा है। और जो हम पढ़ते रहते हैं, न्यूज़ में आता रहता है। अभी कल ही मैंने देखा न्यूज़ में, बड़ी बहन ने छोटी बहन को मार दिया। क्यों मारा? क्योंकि छोटी बहन उसको कुछ समझा रही थी, डिस्कशन चल रहा था, डायलॉग कर रहा था, वो भी उसको अच्छा नहीं लगा और उसको मार दिया। तो ये हम क्या देख रहे हैं, एक बहुत डिफरेंट टाइम देख रहे हैं। और इस टाइम का प्रॉब्लम ही है कि व्यक्ति रिएक्टिव ज़्यादा हो रहा है, उसका ईगो ऐसे हर्ट होता है कि कहीं ना कहीं मिली सेकंड में वो जाकर उस, उसको इम्पल्स देता है और वो रिएक्ट कर देता है, और उसको भी समझ में नहीं आता कि वो क्या कर रहा है।
हम्म। जी।
बाद में रियलाइज़ करता है कि मैंने ये कर दिया। तो इमोशनल लेवल और थिंकिंग ब्रेन का बैलेंस ज़रूरी है। और मैं हमेशा लोगों को ये एक्सरसाइज सिखाता ही हूँ, क्लैपिंग।
अच्छा।
क्लैपिंग क्या करता है, दोनों का बैलेंस करता है।
जब ऐसा लगे इमोशनल लेवल बढ़ रहा है, हावी हो रहा है, मेरे को उसके सिम्टम आ रहे हैं, हार्ट बीट बढ़ रही है, ब्रीदिंग के ऊपर असर आ रहा है, इंटेस्टाइन में कुछ फील हो रहा है, इसका अर्थ है कहीं ना कहीं वो लेवल बढ़ गई है।
ओ।
उसी समय मैंने उस क्लैप किया, ब्रीद आउट किया, तो वो शांत हो गया। क्योंकि वो हमारा ब्रेन पहला है जहाँ इम्पल्स जाती है, मैसेज जाता है और फिर मैसेज ऊपर जाता है थिंकिंग ब्रेन में, और वो थिंकिंग ब्रेन उसको कंट्रोल करता है।
जी।
पर आज ये देखा जा रहा है कि हमारा इमोशनल साइड थिंकिंग ब्रेन को कंट्रोल कर रहा है। तो थॉट्स जो आना चाहिए उस समय वो काम नहीं कर रहे हैं, तो वो रिएक्ट करके कुछ भी कर देता है।
हम्म।
तो वो अब मेरे ख्याल से ज़रूरी हो गया है ट्रेन करना, बच्चों को भी, बड़ों को भी, क्योंकि नहीं तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम बढ़ता जाएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और उसी का प्रोडक्ट है depression, psychological problem, neurotic problem,
बिल्कुल भाई जी, कहीं ना कहीं जी।
और प्रोडक्ट है वो ये इम्बैलेंस के कारण।
भाई जी, कहीं ना कहीं जब हम शुरुआत करते हैं दिन की, कुछ लोगों की जैसे लाइफस्टाइल की हम बात कर रहे थे, तो लाइफस्टाइल में एक बहुत बड़ा अ, रोल होता है हमारा अर्ली डे जब हम शुरुआत करते हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं जिनके लिए वो चाह करके भी लेट ही उठते हैं, क्योंकि उनके अंदर उनके अंदर वो संस्कार वो लाना चाहते हैं कि भाई अर्ली शुरुआत करें दिन की, वो जानते भी हैं कि हम अर्ली उठेंगे तो हमारे लिए कितने सारे फ़ायदे हैं, पर उठ नहीं पाते।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो आपके हिसाब से व्हाट इज़ द वे?
पहले छोटा गोल सेट करें। अब आप बता रहे हैं अगर वो रात को एक बजे सो रहे हैं, बारह बजे सो रहे हैं, तो डेफिनेटली वो आठ बजे उठेगा, नौ बजे उठेगा। बिजनेस वाले हैं, लेट आया, लेट सोया, तो वो क्योंकि उनको जाना है ग्यारह बजे, तो वो लेट उठेगा।
हम्म हम्म।
पर पहला गोल तो छोटा सेट करें कि चलो आधा घंटा पहले उठेंगे।
ठीक है।
हाफ एन आवर में वो चीज़ें कर ले जो मॉर्निंग में हम लोग करते हैं, वॉकिंग, खुद से बैठना। फिर गोल को बढ़ाते जाएं। धीरे धीरे ऐसा करें कि कम से कम मैं सात बजे उठना शुरू करूं। चलो मैं बड़ा अभी नहीं जा रहा हूँ, सात बजे उठकर मैं वॉक करूँगा। लिख लें, रात को सोने के पहले मेरे को वॉक करना ज़रूरी है। वाइफ को बता दे, बच्चे को बता दे कि मेरे को उठाना पहले, क्योंकि ये मेरी हेल्थ के लिए ठीक है।
हम्म। जी।
मेरी हेल्थ ठीक रहेगी तो फैमिली ठीक रहेगी, हेल्थ ठीक रहेगी तो मेरी प्रोडक्टिविटी रहेगी, हेल्थ ठीक रहेगी तो मेरी क्वालिटी ऑफ लाइफ ठीक रहेगी। तो ऐसे छोटे गोल अपने को दें कि क्यों उठना है।
हम्म।
उसको जब लॉजिकल समझाएगा मन को, तो ब्रेन एक्सेप्ट करता है कि इसको उठना है तो मेरे को उठाना है।
जी। हम्म।
हमारा अंदर का सिस्टम भी हमें उठाता है, हमारा इनर मैकेनिज्म भी काम करता रहता है, या कहें इनर लॉक, इनर क्लॉक भी काम करता रहता है। इनर क्लॉक है जो डे एंड नाइट से जुड़ा हुआ है। जैसे ही डे होगा, नाइट होगी, डार्कनेस होगा, हमारा अंदर का सिस्टम काम करता है और उसके अनुसार हार्मोन बनते हैं, रिलीज होते हैं, काम करते हैं। कुछ हार्मोन रात को काम करते हैं और कुछ दिन में काम करते हैं। तो वो इनर क्लॉक ठीक होना शुरू होगा।
जी।
इनर क्लॉक ठीक होना शुरू होगा तो खुद ही उसके अंदर परिवर्तन आना शुरू होगा।
जी।
पर उसको अपने अंदर वो चार्जिंग करना पड़ेगा, क्यों मुझे उठना है और क्यों वॉक करना है,
कहीं ना कहीं अपने आप को रीजनिंग देने की ज़रूरत है।
देना पड़ेगी।
बिल्कुल ठीक।
क्योंकि आजकल के बच्चे भी रीजनिंग वाले हो गए हैं ना, रैशनल थिंकिंग बड़ा है, तो रैशनल थिंकिंग में माइंड को भी रैशनल से समझाना पड़ेगा।
हम्म।
केवल हम उसको कह दें सुबह उठ, तो वो कहेगा क्यों उठूं, तो उसको हमें रैशनल, ऐसे ही माइंड को भी क्या करना पड़ता, तर्क देना पड़ता कि उठना है, ये करना है और ये करना है।
नहीं उठे।
मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी मेरी हेल्थ है,
जी भाई जी।
हेल्थ ठीक रहेगी तो बाकी सब ठीक रहेगा मेरा। तो वो प्रायोरिटी देना आना चाहिए कि मेरी प्रायोरिटी लाइफ की क्या है। एक बार वो आ गई तो फिर चाहे वो कोई भी व्यक्ति है, गरीब है, अमीर है, किसी का भी बच्चा है, हर एक को चाहिए कि पढ़ाई पढ़ना है, ग्रो करना है, हेल्थ ठीक रखना।
जी, बिल्कुल भाई जी, कहीं ना कहीं एक और चीज़ जो मेरे दिमाग में आई, जैसे हमने लाइफस्टाइल की बात की, सबसे पहला उसके अंदर आया हेल्थ।
हम्म,
हेल्थ के अंदर अ, जब हम बात करते हैं तो सबसे मेजर पर्सपेक्टिव होता है फूड का।
हम्म,
जब हम फूड की बात करते हैं तो उसके अंदर में सबसे मेजर चीज़ जो दिख के आती है कि हम कुछ लोग कहते हैं कि भाई हम रेस्टोरेंट का खाना खाते हैं तो हम बीमार ज़्यादा रहते हैं।
हम्म, हम्म।
घर के खाने में ऐसा क्या स्पेशल होता है जो रेस्टोरेंट के खाने में नहीं होता? <laughs>
मैं किसी भी खाने के अगेंस्ट में नहीं हूँ, पर जो मेजर डिफरेंस है, खाना कौन पका रहा है, कौन बना रहा है।
जी। हम्म।
एक मदर है, एक सिस्टर है, एक फादर है और एक रेस्टोरेंट में वर्कर है। वर्कर बना रहा है अपनी सैलरी के लिए, जॉब के लिए। कुछ अच्छे भी रहते हैं वहाँ भी, ऐसा नहीं है कि वहाँ ख़राब रहते हैं, कुछ वहाँ भी अच्छे रहते हैं और वही फेमस हो जाते हैं जो प्यार से बनाते हैं।
हम्म।
इसमें मेन फैक्टर है लव, प्यार।
बिल्कुल। अच्छा।
लव और प्यार यानी उसके इतने अच्छे पॉजिटिव पावरफुल वाइब्रेशन है, वो खाने में भी हमें डिफ्रेंशिएट करते हैं कि कौन सा खाना कहाँ बना है और किसने बनाया है। क्योंकि जो मदर बना रही है वो पूरे अंदर से बना रही है कि ये मेरे बच्चे के लिए या हस्बैंड के लिए, फादर के लिए बना रही हूँ, और वो जो अंदर उसके वाइब्रेशन जाते हैं वो खाने में भी आते हैं।
हम्म।
अब ये वेल प्रूव्ड हो गया है, हर चीज़ देखा जाए, चाहे खाना है, मैटर तो है, पर मैटर के साथ उसमें भी सूक्ष्मता है, माइक्रो लेवल है, उसमें भी वाइब्रेशन है, क्योंकि वो भी प्रकृति है, तो उसके अंदर भी वाइब्रेशन है, और एक वाइब्रेशन दे रहा है पॉजिटिव, तो वो भी खाना एनर्जाइज होगा और अंदर जाकर ताकत देगा।
अच्छा। हम्म। अच्छा। बिल्कुल। बिल्कुल ठीक कहा भाई जी आपने।
और इसीलिए बीमारियां घर के खाने में कम होती है, बाहर के खाने में और होती है।
ज़्यादा।
दूसरा भी फ़र्क होता है, ऑयल का होता है, क्वालिटी ऑफ मसाले जो हैं, स्पाइसेस हैं, उसके ऊपर भी रहता है।
जी।
पर यहाँ मदर को मालूम है कि मेरे पति को, मेरे बच्चे को किस तरह का खाना चाहिए, क्योंकि उसको पता है कि ज़्यादा मिर्ची है, कम मिर्ची है, जब शुगर देना है, नहीं देना है, सब पता है।
बिल्कुल ठीक कहा भाई जी आपने, बिल्कुल।
तो वो भी एक फैक्टर रहता है जो क्रिएट करता है, वहाँ उसको नहीं मालूम रेस्टोरेंट वाले को।
इतनी सारी बातें भाई जी आज हमने सीखी, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये सीखी कि हमारे लाइफस्टाइल के लिए, हमारे हेल्थ के लिए हमें सबसे पहले अपने अंदर की थॉट्स को बदलने की ज़रूरत है। थॉट लेवल पे जब हम उसे कन्वर्ट करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारी लाइफस्टाइल बेटर हो जाएगी। थैंक यू सो मच भाई जी, thank you for coming.
Thank you, thank you.
Om Shanti.
Om Shanti.
दोस्तों, आज हमने क्या सीखा? लाइफस्टाइल, जिसके बारे में हमने कई सारी बातें सीखी, लेकिन कहीं ना कहीं सबसे इम्पॉर्टेंट बात हमने ये सीखी कि हमारे जो थॉट्स हैं वही हमारे क्रिएट करते हैं पूरे के पूरे कैनवस को। अगर किसी पेंटिंग की बात करें तो उसमें जो कलर्स हैं वो हमारे थॉट्स हैं। हमें पेंटिंग को अगर बेटर बनाना है तो हमें अपने थॉट लेवल पे अपने आप को बेटर बनाने की ज़रूरत है। इसी बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो Zindgi Bane Aasaan में। omshanti.